दुनिया में कई ऐसे लोग हुए हैं जिन्होंने बुरे हालात के सामने हार ना मानते हुए अपने सपनों के लिए संघर्ष किया है और वह जीते भी हैं। ऐसे लोगों ने दुनिया में कई सारी मिसालें पेश की हैं। इन्हीं में से एक है the man in iron lungs के नाम से मशहूर paul alexander, जो पिछले 60 सालों से एक मशीन में बंद है। इस मशीन में एक एक सांस के लिए संघर्ष करते हुए पॉल ने न सिर्फ अपनी लॉ की पढ़ाई पूरी की और बल्कि एक किताब भी लिख दी। America के रहने वाले paul alexander द्वारा लिखी गई motivational किताब अब दुनिया भर में सुर्खियां बटोर रही है। पॉल खुद भी एक लेखक है और उन्हें पढ़ने का काफी शौक है। आपको जानकर हैरानी होगी, paul alexander पिछले 60 साल से एक टैंक नुमा मशीन में बंद हैं। यही इनके जीने का एकमात्र सहारा है। पॉल पूरे समय इस मशीन पर लेटे रहते हैं। मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक पॉल को सन उन्नीस सौ बावन में सांस लेने में परेशानी हो रही थी। उन्हें सांस लेने के लिए आयरन लंग्स का सहारा लेना पड़ा। इसी मशीन में लेटे-लेटे उन्होंने अपनी पढ़ाई और किताब दोनों पूरी की। इस हालत में भी हार नहीं मानने के लिए सोशल मीडिया पर उनकी खूब तारीफ हो रही है। वहीं कुछ लोग उन्हें प्रेरणा का स्रोत मान रहे हैं। पॉल अपनी इस हालात में दूसरों को मोटिवेट करना चाहते थे, लेकिन उन्हें तरीका समझ नहीं आ रहा था। हालांकि बाद में उन्होंने किताब लिखने का फैसला किया। पॉल की इस हालात की वजह 6 साल की उम्र में हुई पोलियो अटैक था। पोलियो से पॉल की जिंदगी मुश्किल तो हो गई। इसी दौरान दोस्त के साथ खेलते हुए उन्हें चोट लग गई। इसके बाद पॉल पूरी तरह से दूसरों के सहारे पर निर्भर हो गए। पोलियो के साथ-साथ उन्हें सांस लेने में भी दिक्कत होने लगी। डॉक्टर के पास उन्हें मशीनी फेफड़ों पर रखने के अलावा दूसरा कोई विकल्प नहीं था। पॉल के बड़े होने तक उनके रिकवरी होने की उम्मीद जताई जा रही थी, लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ। 75 साल पूरे हो चुके हैं। पॉल 60 साल से मशीन में बंद हैं। मशीन में रह रहे पॉल हिल डुल नहीं सकते। लॉ की पढ़ाई के साथ-साथ उन्होंने अपग्रेड व्हीलचेयर की मदद से कुछ वक्त तक वकालत की प्रैक्टिस भी की थी। paul alexander के दृढ़ हौसले का अंदाजा इसी बात से लगाया जा सकता है कि उन्होंने खुद को 8 सालों तक कीबोर्ड को प्लास्टिक की स्टिक से चलाकर अपनी किताब लिखी। वह हार मानने वालों में से नहीं है। उनके लिए किताब लिखना बिल्कुल भी आसान नहीं था, लेकिन अपने हौसलों से उन्होंने दुनिया को अपनी आत्मशक्ति का परिचय दिया। पॉल की किताब की डिमांड पूरी दुनिया से हो रही है। लोग किताब से उनके बारे में और जानना चाहते हैं। INDIA'S 18 ब्यूरो।